मूवी स्टार्ट होती है एक बहुत ही मॉडर्न सी सिटी से, जहाँ पर हम देखते हैं एक मंकी एजेंट किसी चीज़ का वेट कर रहा था। उसका मिशन था कि किसी से एक ब्रीफकेस लेकर वापस आना। इस मिशन को लीड कर रहा था Willis नाम का एक एजेंट, जो कि बहुत ही घमंडी और लापरवाह था। यहाँ पर हम देखते हैं कि इस मिशन के होते हुए बीच में टाइगर गैंग के कुछ लोग इन पे हमला कर देते हैं, जिसके बाद वो ब्रीफ केस लेके यहाँ से भागने लगते हैं। अब Willis भी एक गाड़ी को लेकर इनके पीछे लग जाता है। बहुत ही ज्यादा तबाही होती है इस ब्रीफ केस को लेने में, पर आखिरकार Willis कामयाब हो जाता है और मंकी एजेंट वो ब्रीफ केस लेकर वापस हेडक्वार्टर्स पहुंच जाता है। वापस पहुंचने पर Captain Willis को बहुत ज़्यादा डांटता है कि तुम्हारे तरीके बिल्कुल ठीक नहीं, तुम्हारी वजह से बहुत ही ज़्यादा तबाही हुई है पूरी सिटी में। और अब पनिशमेंट के तौर पे उसे एक सीक्रेट बेस पर भेज दिया जाता है, जहां पर उसको बताया जाता है कि एक सीक्रेट एरिया को इसने गार्ड करना है और वहां पर एक एजेंट Hector उनको साथ देगा इस चीज़ में। अब जल्द ही एक हेलीकॉप्टर उसे बेस तक पहुंचा देता है। यहाँ पर जाकर Willis देखता है कि यहाँ के हालात तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, सामान हर तरह से बिखरा हुआ है और कोई भी चीज़ ऑर्गेनाइज नहीं। वहाँ पर उसे Hector भी मिलता है, जो कि यहाँ का IT manager था। उसकी दो हॉबीज थी, पिज़्ज़ा खाना और बहुत सारी मूवीज देखना। अब इन दोनों की तो बिल्कुल नहीं बन रही थी। अब हम देखते हैं कि सबमरीन के थ्रू कुछ लोग यहाँ सेफ बेस पर पहुँच चुके हैं। ये लोग कार्गो चुराने के लिए आए थे। ये वही कार्गो था जिसको Captain ने सेफ गार्ड करने के लिए Willis को यहाँ भेजा था। ये लोग बिजी थे कार्गो चुराने में। दूसरी तरफ Hector और Willis एक मूवी देख रहे थे, साथ पिज़्ज़ा खा रहे थे। Willis अब यहाँ पर कोई बुराई कर देता है मूवी की, जिसकी वजह से इन दोनों की लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। साथ ही इनको एक रेड लाइट बीप करते हुए दिखाई देती है और स्क्रीन पे इनको नजर आता है कि कुछ लोग कार्गो के पास हैं। ये दोनों भागते हैं कार्गो को बचाने के लिए। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि चोरों के लीडर को भी नजर आ जाता है कि ये दोनों इसकी तरफ आ रहे हैं, जिसके बाद वो कुछ ड्रोन्स को एक्टिवेट करता है ताकि वो इनको जाकर पकड़ ले। अब ये अलग-अलग होकर ड्रोन्स को मारने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर Hector एक ड्रोन पर जंप करता है, जिसके बाद वो उसकी प्रोग्रामिंग को चेंज करके उसको अपने कंट्रोल में कर लेता है। अब इसके बाद और भी ज़्यादा ड्रोन्स एक्टिवेट हो जाते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि कैसे कार्गो को चुराते हुए वो बाहर निकलता ही है तो उसके हाथ में एक डायरी थी जो कि नीचे गिर जाती है। यहाँ पर इससे पहले कि Willis इनको रोक सकता, वहाँ पे तीसरा चोर आता है और इन दोनों को भगा कर ले जाता है। एजेंसी वापस जाकर ये लोग रिपोर्ट करते हैं कि कार्गो मिसिंग है। अब यहाँ पर तो Captain बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। इनको कहता है कि उस कार्गो में रेडियो साइट है जो कि बहुत ही ज़्यादा रेडियो एक्टिव और बहुत ही कीमती है और अगर किसी गलत हाथों में लग जाए तो बहुत तबाही हो सकती है। इसके बाद ये इन दोनों को सस्पेंड होने का कहता है, जिस पर यहाँ पर Willis वो डायरी निकाल कर दिखाता है कि ये डायरी मुझे मिल चुकी है और अब मैं किसी तरीके से भी उनको ढूंढ लूँगा।
अब यहाँ पर Captain इनको टाइम देता है कि जल्द से जल्द वो वापस ले आए, वरना इन दोनों की तो खैर नहीं। उस डायरी के ऊपर एक hospital का नाम लिखा हुआ था और ये दोनों nurse के गेटअप में उस hospital के लिए निकल पड़ते हैं। यहाँ पर Willis अंदर अकेले जाना चाहता था, जिसकी वजह से वो Hector को बेहोश कर देता है और वहीं पर छोड़कर अंदर चला जाता है। वो देखता है कि उस मूवी में जिस हीरोइन का ये मजाक उड़ा रहा था वो भी यहाँ पर मौजूद है। Hospital में टीवी पर Willis न्यूज़ देखता है कि कैसे एक रोबोट ने एक white rhino को फ्रीज कर दिया है। साथ ही Captain भी न्यूज़ में बताता है कि कैसे white rhino सिर्फ पाँच हैं और यहाँ पर जो भी ये कर रहा है वो सिर्फ white rhinos के पीछे पड़ा है और इनको ख़त्म कर देना चाहता है। और यही ऐसा पहले भी हो चुका है जहाँ पर कुछ मैमल्स को पहले ख़त्म कर दिया। इसके साथ ही Willis देखता है कि उस frozen rhino को इस hospital में लाया जा रहा है। Willis नोट करता है कि एक बहुत ही खूबसूरत nurse इस राइनो को लेकर जा रही है डॉक्टर के पास, जिसके बाद Willis उसकी nurse करता है और इसे डॉग के पास जल्दी से पहुंचा देता है। यहाँ पर जब डॉग इसको ट्रीट कर रहा था तो अचानक से hospital की लाइट्स चली जाती हैं और लाइट्स के बगैर तो राइनो को बचाना बहुत ही नामुमकिन था। जिसके बाद Willis यहाँ पर अपना दिमाग यूज़ करते हुए एक इलेक्ट्रिकल फ़िश को बाहर निकालता है, जिसके यूज़ करने से राइनो बच जाता है। हम देखते हैं कि hospital में एक टेक है जिसके पास एक पेट स्नेक भी है। वो एक कॉफ़ी मशीन को ठीक करने में लगा था। यहाँ पर इस स्नेक को कॉफ़ी से एलर्जी थी और जैसे ही वो थोड़ी सी कॉफ़ी पीता है वो एक बड़े से भयानक ड्रैगन में चेंज हो जाता है, जिसके बाद सारे लोग वहाँ से भागने लगते हैं। Willis यहाँ पर इस ड्रैगन को भी कंट्रोल करने में कोशिश करता है, जिसके बाद कॉफ़ी का असर जैसे ही ख़त्म होता है वो बिल्कुल नॉर्मल वापस स्नेक बनने लगता है। यहाँ पर Willis गिरने लगा था और वही खूबसूरत सी nurse Willis को बचाती है और हम देखते हैं कि कैसे ये दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं। Hector को थोड़ा होश आता है, वो अभी भी दवाई के असर में था। यहाँ पर वो सबको बताने लगता है कि मैं यहाँ पर एजेंट हूँ, बट यहाँ पर डॉक्टर्स को लगता है कि शायद ये पागल हो गया है, जिसकी वजह से इसको एक अलग वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाता है। वहाँ पर वो एक शीप की मदद से उस वार्ड से निकलता है और पहुँच जाता है Willis के पास। अब Willis के पास वो nurse भी थी, तो उसको डर था कि कहीं ये इसको सच ना बता दे कि ये एक nurse नहीं बल्कि ये एक एजेंट है। जिसके बाद वो Hector को एक अलग रूम में लेकर जाता है और वो देखता है कि ये वही रूम है जहाँ पर उस राइनो को लेकर आया था। Willis नोट करता है कि कैसे ये रूम बिल्कुल खाली है और अब यहाँ पर कोई भी राइनो नहीं। इतने में ही बाहर कोई आवाज़ आती है और ये दोनों छुप कर वेट करते हैं कि कौन है। यहाँ पर डॉक्टर उसी एक्ट्रेस को अंदर लेकर आता है और बताता है कि आपको एक अलग रूम चाहिए था तो हमने ये रूम आपके लिए खाली कर दिया। जिसके बाद वो डॉक्टर यहाँ से चला जाता है।
इसके बाद ये छुप कर बातें सुनते हैं उस एक्ट्रेस की, जो कि किसी को बता रही थी कोई radioactive material के बारे में। अब यहाँ पर Willis बाहर निकलता है और उसे अरेस्ट करने लगता है, जिसके बाद वो बताती है कि मैं एक एक्ट्रेस हूँ और यहाँ पर मैं अपने प्ले की प्रैक्टिस कर रही थी। यहाँ पर अब ये दोनों उसको सॉरी बोलते हैं, जिसके बाद वो इनको ब्लैकमेल करती है कि इसके बाद तुम भी मुझे साथ इन्वॉल्व करो ताकि मेरी अपनी प्ले के लिए तैयारी अच्छी हो जाए। ना चाहते हुए भी Willis को हाँ कहनी पड़ती है, जिसके बाद ये लोग इस रूम से निकलते हैं और कुछ और नर्सेस की बातों से पता चलता है कि यहाँ पर एक सीक्रेट फ्लोर भी है, जिसके बाद वहाँ ये जाते हैं तो देखते हैं कि कैसे वहाँ पर बहुत सारी पिक्चर्स लगी हैं और बहुत ही कुछ सीक्रेट प्लानिंग भी चल रही थी। वहाँ पर डॉक्टर की बहुत सारी पिक्चर्स थी और शायद वो इन सब चीज़ों में इन्वॉल्व भी था। पिक्चर्स और डॉक्यूमेंट से काफ़ी क्लियर था कि डॉक्टर किसी सीक्रेट प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व है। यहाँ पर इनको कुछ कैसेट्स भी मिलती हैं जिसको एक्ट्रेस कहती है कि प्ले करके देखना चाहिए, बट Hector उसे बताता है कि इस जैसी कैसेट को प्ले करने के लिए हमें एक वीसीआर मशीन चाहिए जो कि अब आजकल कोई यूज़ नहीं करता। इस तरह से ही यहाँ पर ढूंढते हुए इनको वो सारा radioactive material भी मिल जाता है और काफ़ी ऐसे कॉस्ट्यूम्स भी ताकि उन radioactive material को डील किया जा सके। इन सब चीज़ों को देखकर तो क्लियर था कि डॉक्टर अब यहाँ पर इन चीज़ों में इन्वॉल्व है। इतनी ही देर में white rhino को लेकर कुछ लोग यहाँ पर आते हैं, जिसके बाद Willis इसको बचाने की कोशिश करता है तो वो रोबोट जिसने इस white rhino को फ्रीज किया था वो भी यहाँ पर पहुँच जाता है। इसके बाद बहुत ही मुश्किलों से ये यहाँ से बचने की कोशिश करते हैं। वहाँ पर एक्ट्रेस को एक गाड़ी नज़र आती है जिसके ऊपर उस hospital का लोगो भी बना था। Willis को समझ नहीं आ रही थी कि ये सब हो क्या रहा है। इतनी ही देर में वो रोबोट Willis पर हमला करने वाला था, पर यहाँ पर Hector अपनी गन यूज़ करते हुए उस रोबोट के बाजू को ज़ख्मी कर देता है, जिसके बाद वो रोबोट यहाँ से भाग जाता है। Hector Willis को बताता है कि मुझे लगता है कि ये रोबोट डॉक्टर ही है और यहाँ पर ये radioactive material यूज़ करके नॉन स्टॉप पावर प्रोवाइड करना चाहता है खुद के लिए। अब यहाँ पर Willis ने कुछ बाल ले लिए थे उस डॉक्टर के, जिसके बाद वो Hector से कहता है कि इन पर हम डीएनए टेस्ट करके प्रूव कर सकते हैं कि ये सब कुछ करने वाला वो डॉक्टर ही है, जिसके बाद यहाँ पर ये काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब ये दोनों यहाँ से निकलते हैं उस टेप को लेकर ताकि उसको देखकर पता चल सके कि अंदर क्या है। ये लोग जब टेप प्ले करते हैं तो देखते हैं कि कैसे उस डॉक्टर ने अपने एक साथी के साथ मिलकर मैमथ आइलैंड पे एक्सपेरिमेंट्स किए थे, जहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से एक एक करके मैमथ सारे मरने लगे थे। अब इस ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के लिए इन्होंने ने ये रेडियो साइट यूज़ किया था, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग कम तो होने लगी थी, पर मशीन में कुछ ख़राबी आने की वजह से वो आइलैंड और आसपास का सारा पानी फ्रीज होने लग गया था। ये सारी इंफॉर्मेशन लेकर Willis और Hector सोचते हैं कि अब एजेंसी जाना चाहिए Captain के पास। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कैसे वो एक्ट्रेस डीएनए टेस्ट देख रही थी और उसे पता चलता है कि ये वो डॉक्टर नहीं बल्कि कोई मैमथ का डीएनए है।
अब ऑफिस में जब जाकर ये सारा प्रूफ देते हैं Captain को, तो वहाँ पर Willis नोट करता है कि Captain के हाथ में भी कुछ पट्टी बंधी है। यहाँ पर उसका असिस्टेंट गलती से एक सीक्रेट डोर खोल देता है जिसके अंदर वो रोबोट कॉस्ट्यूम था। यहाँ पर इन दोनों को समझ आ जाती है कि इस सब के पीछे Captain का भी हाथ है, जिसके बाद Captain इन दोनों को लॉकर में बंद कर देता है। वहाँ पर वो टाइगर भी था जिसको Willis ने स्टार्ट स्टार्ट में पकड़ा था। यहाँ पर वो एक वीडियो गेम खेल रहा था जो कि उससे कंप्लीट नहीं हो रही थी और Hector उसकी मदद करता है उसको कंप्लीट करने में, जिसके बाद वो टाइगर मदद करता है इन दोनों की यहाँ से भागने में। यहाँ से भागने के फ़ौरन बाद ये दोनों दोबारा hospital जाते हैं, जहाँ पर इसे वही nurse मिलती है खूबसूरत सी। उसने भी वो चोरों वाला कॉस्ट्यूम ही पहना हुआ था, जिसके बाद Willis को लगता है कि शायद ये भी एजेंसी में इन्वॉल्व है, पर यहाँ पर वो कहती है कि मेरे पीछे आओ। वो उन्हें एक सीक्रेट एरिया में लेकर जाती है जहाँ पर तो एक अलग ही दुनिया बनी थी। डिफरेंट डिफरेंट ग्लोब्स में वो सारे एनिमल्स थे जो कि एक्सटिंक्ट होने वाले थे। यहाँ पर doctor भी आता है और उनको बताता है कि कैसे मैमथ आइलैंड वाले एपिसोड के बाद उसको खुद पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। nurse Willis को बताती है कि रेडियो साइट चुराने का मकसद सिर्फ इतना था कि अनलिमिटेड पावर सप्लाई मिल सके ताकि ये लोग एक्सपेरिमेंट्स कर सकें आराम से। साथ ही doctor बताता है कि इस रेडियो साइट से वो टेम्परेचर आराम से कंट्रोल कर सकता है और ऐसे बहुत से एनिमल्स जो कि ख़त्म होने वाले हैं उनको बचा सकता है। Willis doctor को बताता है कि कैसे Captain एक मैमथ है और शायद वो बदला लेना चाहता है, जिसकी वजह से उसने राइनोस को ख़त्म करने की कोशिश की है और अब वो अपने एजेंट ज़रूर भेजेगा यहाँ पर ताकि हम सबको पकड़ा जा सके, पर हमें मिलकर उनका मुकाबला करना होगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बिल्कुल ऐसा ही है। यहाँ पर Captain कुछ एजेंट्स को भेजता है इनके पीछे। सारे के सारे एजेंट्स यहाँ पर पहुँच जाते हैं और इनसे लड़ने लगते हैं। यहाँ पर ये सब लोग भी मिलकर उनका मुकाबला करते हैं। हम देखते हैं कि वो टेक्नीशियन भी अपने स्नेक को वो कॉफ़ी पिला देता है, जिसके बाद वो एक बड़े से ड्रैगन में चेंज हो जाता है और इन लोगों से लड़ने लगता है। एक एक करके सारे एजेंट्स बहुत ही बुरे तरीके से मार खाते हैं। एंड टाइम पर यहाँ पर पहुँच जाता है Captain उस रोबोट सूट में, जिसके बाद वो एक एक करके सबको फ्रीज करने लगता है। यहाँ तक कि वो बड़ा सा ड्रैगन भी अब हार मान जाता है और फ्रीज हो जाता है। यहाँ पर वो doctor आकर पूछता है कि तुम ऐसा कर क्यों रहे हो? Captain बताता है कि मैं छोटा था जब तुम लोग उस मैमथ आइलैंड पे एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और मेरे डैड को पहले से ही कुछ फीलिंग आ रही थी कि कुछ गलत होने वाला है, जिसकी वजह से उन्होंने मुझे एक बोट पर बिठाकर दूर भेज दिया था। थोड़ी ही दूर जाने के बाद वो देखता है कि आइलैंड के ऊपर एक बहुत ही बड़ा सा ब्लास्ट हुआ है, जिसके बाद हर चीज़ जम चुकी थी, इवन कि उसकी अपनी फैमिली भी पूरी की पूरी जम चुकी थी। और अब इस सब चीज़ों के लिए वो ब्लेम कर रहा था doctor को। इसके बाद वो गन निकालता है ताकि doctor को भी फ्रीज कर दे, जिसके बाद हम देखते हैं कि कैसे Hector और वो nurse आती है बचाने के लिए, पर वो दोनों भी फ्रीज हो जाते हैं। यहाँ पर एंड टाइम पर वो एक्ट्रेस भी पहुँच जाती है जो कि बेसिकली एक बी थी। अब वो अपने एंटीनाज यूज़ करते हुए बहुत सारी बीज को बुलाती है जो कि Captain के आर्मर पर हमला कर देती हैं।
इस तरह से उसका आर्मर टूट जाता है। यहाँ पर Willis गन यूज़ करते हुए उस आर्मर को शूट करता है ताकि उस पर लगा हुआ रेडियो साइट ख़राब हो जाए और उसकी सारी पावर ख़त्म हो जाए। अब यहाँ पर Captain की सारी पावर ख़त्म हो चुकी थी। Captain भी हार नहीं मानता, वो एक्ट्रेस को गन पॉइंट पे पकड़ लेता है ताकि बाकी सब लोगों को ब्लैकमेल कर सके। बट इतनी देर में डॉक्टर एक और मैमथ को यहाँ पर लेकर आता है। Captain को तो यकीन नहीं आता क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि उनके बचपन की बेस्ट फ्रेंड थी। यहाँ पर वो मैमथ बताती है कि कैसे आज मैं ज़िंदा हूँ तो सिर्फ डॉक्टर की वजह से, और वो एक अच्छा इंसान है, बुरा बिल्कुल भी नहीं। Captain ये देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और अपनी हार मान लेता है, जिसके बाद वो दूसरी मैमथ को हग करता है। अब मूवी के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि कैसे रेडियो साइट यूज़ करके इन सब जमे हुए जानवरों को ये ठीक कर देते हैं। साथ ही हम देखते हैं कि Willis उस nurse को प्रपोज कर देता है और कैसे Hector उस एक्ट्रेस के साथ खुश है, और ऐसे ही मूवी एंड हो जाती है।